एक दिन एक शिक्षित युवक बुद्ध के पास आया। उसने बुद्ध को प्रणाम कर अपनी जिग्यासा रखी। मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं है। फिर उन्होंने कहा आओ हम कुछ देर यहां के बगीचे में गुमे। बगीचे में गुलाब और रजनी गंदा के सुगंदित फूल लगे थे। युवक बुला इन फूलों की सुगंद से सारा वातावरन महक रहा है। बुद्ध ने कहा वजस तुम ठीक कहते हो कि तु एक बात बताओ कि यह सुगंद तुमें दिखाई दे रही है। युवक बोला जी नहीं सुगं तो अनुभव की जाती है। तब बुद्ध ने कहा बस यही तुमारे प्रशन का उत्तर है। तुमारे शरीर में जब कभी कही चोट लगती है तो दर्द होता है। क्या इस दर्द को तुम देख सकते हो। युवक बोला नहीं वह भी अनुभूत ही होता है। बुद्ध ने अंतिम रूप से युवक का समाधान करते हुए कहा। आत्मा और परमात्मा के साथ भी यही बात है। आत्मा को परमात्मा की अनुभूती के द्वारा उसका शाहशातकार होता है ना कि स्तूल नेत्रों से युवक अपूर्ण संतुष्ट था बुद्ध का अबार मानते हुए वह चला गया इस कहानी का मौरल यह है कि परमात्मा सदेव अनुभूती के स्तर पर ही घटता है और यह घटना तब होती है जब मन पूर्णत संभाव को प्राप्ध हो चुका हो